हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई यूटूब चैनल बात करेंगे बैंक ओफ बरोडा के बारे में जो कि अभी अभी एक बहुती बड़ी अपडेट से निकल के आई है क्वाटर थ्री के नतीजों को लेगे तो उसके उपर हम डिस्कुशन करेंगे और फ्रेंड्स नेक्स्ट क्या पॉसिबल मोमेंटम शेर प्राइस के उपर नजर आ सकते है कहाँ पर रेजिश्टन और सपोर्ट लेवल है आगे अनवले दिनों में क्या टार्गेट आ सकते है इ मुझे लगता है कि काफी शांदार आने की उम्मीद है जिस तरह के यहां पे अप्डेट्स निकल के आया है उसके अकोर्डिंग तो सब कुछ जानते है इस वीडियो के माधियम से तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहा है वीडियो अच्छा लग है तो लाग करके इंक और जो खबर निकल के आई है और फ्रेंड्स खबर आप लोगों के सामने है अम मनी कंट्रोल की वेब साइड के उपर आया है और जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते है बैंक ओफ बोरोडा कोर्टर थी में तकरीबन नेट प्रोफिट जो दर्स कर सकता है और फिप्टी यहां पर देख सकते हैं नेट प्रोफिट की बात करें इस बार कोर्टर थी में तो यहां पर जैसा मैं आपको बताया 1641 करोड का नेट प्रोफिट आ सकता है यानि यह वन यह बिस्टी सेवन परसंट का ग्रोथ एन को और यहां पर दाउन साइड यानि फ्रेंड्स छोटी उदि में यहां पर डिकलाइन नेट प्रोफिट आने की उमईद हैं लेकिन बड़ लंबी उदि में काफी बढ़िया यहां पर हमें प्रो ग्रोथ्स देखना को मिल रहा है और अगर हम नेट इंटरस इंकम की बात करें तो तकरीब बन यह वन यह बिस्ट का इजाफ़ा ने 3.6% का year-on-year basis पर growth देखने को मिल सकता है and quarter and quarter basis पर देखे तो 7.4% के यहाँ पर down pre-provisioning नजर आ सकते हैं तक even 5,252 करोड का तो overall friends यहाँ पर हमें समझ में यह आ रहा है कि छोटी अविधी में यहाँ पर इतना ज़्यादा growth देखने को नहीं मिल रहा है quarter and quarter basis पर लेकिन लंबी विधी में देखे तो काफी जबर्जस growth देखने को मिल रहा है bank of baroda के तो लंबी विधी का view रखेंगे friends आप तो आपको काफी बड़े मोना पर bank of baroda दिखा सकता है आग गयान वाले दिनों में तो next क्या possible momentum देखने को मिल सकता है quarter three के नदिजों के चलता है उसके उपर हम detail में discussion करते है चार्ट के उपर उससे पहले आज के कारोबर की situation के उपर एक नज़र करें तो जैसा कि आप देख सकते है आज हमें 2% से भी ज़्यादे की तीजी के साथ closing देखने को मिले जो कि previous closing होई थी 84 रुपे 90 पेसे पर opening होई थी 83 रुपे 45 पेसे पर high बनाया 86 रुपे 30 पेसे का low देखने को मिला जहां पर opening वहां पर low और finally closing हमें डेट रुपे से भी ज़्यादा की बड़ोतरी के साथ closing नज़र आई deliver percentage की बात करें तो जो quantity trade होई वो तकरीबन 3 करोड 42 लाख 6,000 shares की quantity trade होई थी volume काफी शांदार देखने को मिल रहा था और deliver percentage की बात करें तो तकरीबन 67 लाख 42,000 shares की deliver percentage देखने को मिल रहा है तो करवर का situation तो overall देखने को मिल रहा है चार्ट के उबर एक नज़र कर लेता है तो जिसा की फ्रेंट्स आप देख सकते है bank of baroda का चार्ट मैंने daily time frame पे open किया है और यहाँ पे कुछ लाईने भी draw करके रखी है जो की हम में पिछले दिनों काफी बड़ी grout देखने को मिली थी यानि काफी strong buying हुई थी फ्रेंट्स असी रुपे से तो वही लोग पे फिर से stock आ गया है और वहाँ पी हमें संभलता हुआ हाल फिलाल नजर आ रहा है और असी रुपे से ही अच्छी खाजी तेजी हाल फिलाल देखने को मिल रही है फ्रेंट्स तो यहाँ पर मुझे लगता है कि इमेडिट जो टार्गेट आ सकते है वो 95 रुपे तक की टार्गेट देखने को मिल सकते है नतीजे से पहले हो सकते है आपको 95 तक के मोमेंटम बैंक ओफ पोरोडा में देखने को मिल जाए फ्रेंट्स लेकिन अगर यहाँ पर बाज़ार का साथ रहा तभी आपको यह टार्गेट देखने को मिल सकते है जो कि पिछले दिनों इसी लेवल से सेलिंग प्रेशर भी देखने को मिला था 95 से एक अच्छा रजिस्टन्स लेवल है वो सकता है एक बार के लिए यहाँ तक के मुमेंटम देखने को मिल जाए फिर वहां से हलका करेक्शन भी आ सकता है लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो यह लेवल तो टेस्ट है दो बार यह लेवल टेस्ट हो चुका है तो तीसरी बार मुझे लगता है यहाँ पर इस रजिस्टन लेवल को ब्रेक कर देगा और जो नेक्स टार्गेट सो एक सो पांच रुपे तक के भी देखने को मिल सकता है लेकिन आपको पेशन के साथ पोजिशन को होल्ड करना पड़ेगा जो कि एक अच्छे सपोर्ट लेवल पर बैंक ने अच्छा सपोर्ट ले लिया है असी रुपे का अच्छा सपोर्ट लेवल था जहाँ पर कहिना की साइड़ बेज मुमेंटम दिखा है और फिर तेजी की भी सिच्वेशन देखने को मिली है तो अच्छे लेवल से श्टॉक्स मुमेंटम दिखा रहा है तो मुझे लगता है कि अच्छा आप मुह देखने को मिल सकता है लेकिन लंबी विदी के लिए काफी बड़े टार्गेट आप डेफिनिटी निकाल सकते है अगर आपने दो साल तक भी होल्ड किया तो वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करके इंग्रेच को ना ना भूले चैनल पने तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिया मिलते हैं अच्छी एक न्यू वीडियो के साथ तब तक के लिए थेंक्यो अगैन फॉर वाचिन दिस वीडियो